हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel all ideas notification channel में। आज हम बात करेंगे सिडबी की नई रिक्रूटमेंट notification के बारे में। SIDBI Assistant Manager पोस्ट के लिए भर्ती निकाली गई है, जिसमें officer in grade A post है और डिग्री पीजी, अगर आपने डिग्री है या पीजी किया हुआ है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी है। सैलरी जो रहेगी आपकी पर मंथ सत्तर हज़ार रुपये पर मंथ होगी और इसका लास्ट डेट जो है चौबीस मार्च दो हज़ार बाईस को लास्ट डेट है। तो ये सिडबी ने न्यू नोटिस जारी की है जो कि शॉर्ट नोटिस है, वो अभी हम डिक्लेयर करेंगे। शॉर्ट नोटिस में क्या क्या है, कितने पोस्ट के लिए वैकेंसी है, क्लियर करते हैं इसके शॉर्ट नोटिस में। तो शॉर्ट नोटिस में जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो के जितने भी notification होंगे वो सबसे पहले आप तक पहुँच सकेंगे। तो चलिए देखते हैं इसके शॉर्ट नोटिस को। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा short notice. SIDBI small industries development bank of India से इनवाइट की गई है। Officer grade A post general stream post के लिए वैकेंसी है। सिडबी द्वारा ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है इनवाइट किया गया है। इसमें पोस्ट की बात करें तो जो है number of vacancy, number of vacancy इसमें हंड्रेड है। Assistant manager grade A general stream के लिए, जिसमें एससी कैंडिडेट के लिए सिक्सटीन पोस्ट अवेलेबल है, एसटी के लिए सेवन, ओबीसी के लिए ट्वेंटी फोर, ईडब्ल्यूएस के लिए टेन एंड यूआर कैंडिडेट के लिए फोर्टी थ्री पोस्ट अवेलेबल है। टोटल हंड्रेड पोस्ट है। और ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें जो दिया गया है ये पीएच कैंडिडेट के लिए आपका, जैसे एचआई के लिए वन है, ओसी के लिए वन, बीआई के लिए वन, एमडी के लिए वन है। तो ये हमारा पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए है। अब इसमें हम सैलरी की बात करें तो सैलरी जो रहेगी आपकी seventy thousand per month approx होगी। इसमें आप आवेदन कर सकते हैं, मतलब चार मार्च दो हज़ार बाईस को ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक एक्टिव हो जाएगा चार मार्च दो हज़ार बाईस से। इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। चौबीस मार्च दो हज़ार बाईस तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब अगर बात करें इसके प्रीवियस ईयर के बारे में तो प्रीवियस ईयर में क्या क्वालिफिकेशन था, कितना फ़ी था, क्या एज लिमिट था, ये सब हम देखते हैं प्रीवियस ईयर में। तो चलिए देखते हैं इसके प्रीवियस ईयर में क्या-क्या पूछा गया था, सिलेक्शन प्रोसीजर सब क्या था। प्रीवियस ईयर में जो एज लिमिट रखा गया था वो आपका मिनिमम एटीन है and maximum age limit twenty eight year है। एज रिलैक्सेशन भी मिल जाता है अपर एज में। एप्लीकेशन फ़ी जो थी U R E W S O B C के कैंडिडेट के लिए five hundred rupees, S C S T candidate के लिए फिफ्टी रुपीज़। तो इसमें आपको फॉर्म अप्लाई करते समय जो आपको पेमेंट करना था वो ऑनलाइन मोड था। अब यहाँ पे दिया गया है कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या-क्या होनी चाहिए। तो बैचलर या master degree minimum sixty percent marks होनी चाहिए ओबीसी कैंडिडेट के लिए, जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए, एंड फिफ्टी फाइव परसेंट marks होनी चाहिए एससी एसटी कैंडिडेट के लिए। किसी भी यूनिवर्सिटी से या इंस्टीट्यूट से आप बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री किए हैं तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
अगर आपने C A, C S, I C W A, C F A, M B A, engineering या डिप्लोमा किया है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियरिंग में proficiency in computer in preferable होगा, जिसमें आप देख सकते हैं grade A recruitment selection procedure जो होगी वो the selection procedure for the post would be by way of an online examination. इसमें आपका जो है सिलेक्शन जो होगा वो ऑनलाइन एग्ज़ाम के थ्रू होगा, जो कि आपकी सीबीटी बेस्ड होगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और उसमें एग्ज़ाम में जो आपका सिलेक्शन होगा उसके बाद जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई होते हैं, जिसका कट ऑफ क्लियर हो जाता है, तो उसको फिर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, वन बाई फोर जो है निगेटिव मार्किंग रहेगी, जिसमें आपको समय दो घंटे का रहेगा। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट ड्यूरेशन जो होगा वो आपका फोर्टी फाइव मिनट का होगा। अब syllabus की बात करें तो रीजनिंग से फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स के होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज से फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स के होंगे and general awareness with special reference of banking industry से फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स के, कंप्यूटर अवेयरनेस से ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के। तो टो, टो, टोटल जो कि यहाँ पे क्वेश्चन रहेगी वो टू हंड्रेड और टू हंड्रेड मार्क्स की होगी। और ऑनलाइन डिस्क्रिप्टिव टेस्ट जो होगा वो आपका candidate will be required to answer by typing on computer. इसमें आपको टाइपिंग ऑन कंप्यूटर पे जो है रिक्वायर होगा टाइपिंग करना। English language and drafting ability test comprising of one easy essay written, thirty five mark का आपका एसे रिटर्न होगा and business letter writing fifteen marks के होंगे। ग्रांड टोटल करें तो टू हंड्रेड टू क्वेश्चन होंगे टू फिफ्टी मार्क्स के। तो ये है प्रीवियस ईयर के जो एग्ज़ाम लिया गया था, किस पैटर्न पे सिलेक्शन हुआ था, ये प्रीवियस ईयर का है। तो उम्मीद है कि इस भी इस बार भी जो शॉर्ट नोटिस जारी हुआ है और एग्ज़ाम भी होगा इसी पैटर्न पे होगा। जब तक इसका पूरा फुल notification नहीं आ जाता है तब तक आप इसके थ्रू आप जो है तैयारी कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।